हाई फ्रेंड्स वेलकम टो हल्दी कुकिंग लैब पारिस के मौसम में सबके व्रत सूरो हो गये होंगे तो आज हम व्रत से जुड़ी हुई एक फराली रेसिपी बनाएंगे जो बहुत ही चटपटी और स्वादिश्ट है और जो बीना व्रत के भी आप सुवे के नास्ते में बना के खा सकते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं एक बड़े से बाउर में उबले हुए ग्रेटर केले या आलू लेंगे मैंने यहां पर कच्चे केले लिए है अब इसमें एक चमच तील डालेंगे एक चमच सौफ का पावडर देर चमच पीसी हुई सक्कर डालेंग स्वाद अनुसार नमक डालेंगे नमक यहां मैंने व्रत का लिया हुआ है एक कप अनार के दाने डालेंगे थोड़ा हरा कटा हुआ धनिया एक चमच मुंग फली का पीसा हुआ पावडर थोड़े मीठे नीम पत्ते और दो परी मिर्च काटी हुई डालेंगे अद्रक का पेश्ट आदा चमच और सुखा नारियल का बुरा दो चमच लिया है वो डालके इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे अब इस मिश्रन में से इस साइस के एक जैसे गोले बना लेंगे आप देख सकते हैं कि मिश्रन में से मैंने एक जैसे नौ गोले बना लिये हैं अब हम इसका ओपर का लेयर तयार करेंगे बाहर के लिए हम यहाँ पे उबले हुए आलू या तो उबले हुए कच्चे के लिए लेंगे मैंने यहाँ पे उबले हुए कच्चे के लिए लेके उसे मैश कर लिया है अब हम इसमें एक चमत टेल डालेंगे कोई भी कुकिंग और ले सकते है स्वाद अनुसर नमक डालेंगे आलू या केले फ्रेस हुबले हुए लेने से बाइंडिंग अच्छी आती है अब हम इसमें आरा लोड डालेंगे मैंने यहाँ पे तीन चमच आरा लोड लिया है इसे अच्छे से मिक्स करेंगे बाइंडिंग अच्छे से लाने के लिए मैं यहाँ पे दो चम्मच पाने डाल रही हूँ उपर के लेयर के लिए मैंने नौ लोई बना के तयार कर ली है अब हम इसे उंगली और हतेली की मदद से इसे पूरी के जैसा चप्टा कर लेंगे अब हम इसमें स्टाफिंग बॉल रखके उपर के लेयर का जो आटा है उसमें कवर करेंगे अगर आपसे यह नहीं होता हो तो आप हाथ को थोड़ा चिकना कर ले आप देख सकते है ऐसे गोल गुमा के मैंने पूरा बॉल तैयार कर लिया है ऐसे हम सारे गोले तैयार करेंगे सब गोले तैयार कर लिये है अब हम इसे फ्राइ करेंगे फराली बॉल को डालते हैं फ्लेम को हाई रखना है एक मिनिट के बाद इसको हिलाना है और फिर हम मीडियम फ्लेम पे इसको तीन से चार मिनिट होने देंगे मीडियम फ्लेम पे इसको हिलाते रहना है आप देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज हो गया है अब हम इसे निकाल लेंगे ब्रत में खाने के लिए हमारे चटपटे फराली बॉल्स सायार है मेरी रेसिपी से जूड़े हुए आपके ओपिनियन नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर कीजे और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजे मेरी चैनल को सब्स्राइब कीजे ऐसी और वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नीचे दिये गए बैल आइकन को प्रेस कीजे